और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, मनीष सिसोदिया की रिमांड अब पांच दिन के लिए बढ़ा दी गई है। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने मनीष सिसोदिया की सात दिन की रिमांड मांगी थी। अब राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें पांच दिन की ईडी रिमांड दी है।
तो मनीष सिसोदिया को कोई भी राहत राउज एवेन्यू कोर्ट से नहीं मिली है। अगर मनीष सिसोदिया की रिमांड आज नहीं मिलती ईडी को तो मनीष सिसोदिया तिहाड़ जेल जाते हैं और उसके बाद 20 तारीख को उनकी बेल पर सुनवाई होनी थी, लेकिन अब मनीष सिसोदिया अगले पांच दिन तक ईडी की रिमांड में ही रहेंगे। शराब घोटाले को लेकर ईडी लगातार उनकी रिमांड की मांग कर रही है।
कुमार सोनू हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ हैं। कुमार, पांच दिन की रिमांड मिल गई ईडी को।
देखिए बिल्कुल, दरअसल ईडी की तरफ से सात दिन की रिमांड मांगी गई थी, जिसमें कोर्ट ने पांच दिन की रिमांड पर मनीष सिसोदिया को ईडी को सौंप दिया है। दरअसल ईडी की तरफ से यह कहा गया कि पूर्व सचिव सी अरविंद, दिनेश अरोड़ा, अमित अरोड़ा, राहुल सिंह से मनीष सिसोदिया का कन्फ्रंट कराना है। हालांकि ईडी की तमाम दलीलों का विरोध जो है वो मनीष सिसोदिया के वकील करते रहे, लेकिन बावजूद इसके जो है कोर्ट ने उनकी तमाम दलीलों को दरकिनार करते हुए ईडी को पांच दिन की रिमांड पर जो है मनीष सिसोदिया को दिया है। तो अब मनीष सिसोदिया से पूछताछ होगी, इन तमाम लोगों से जो है कन्फ्रंट कराया जाएगा और खासतौर पर साउथ लॉबी से भी जो है कन्फ्रंट कराना ताकि पूरे मामले की आगे की जांच की जा सके। तो इसके बाद यह तस्वीर जरूर साफ होगी कि दिल्ली की Rouse Avenue Court से दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को दिल्ली की आबकारी नीति घोटाले मामले में कोई राहत नहीं मिली है।
आ, सोनू, अब तक किन किन से मनीष सिसोदिया का आमना सामना करवाया गया है? क्योंकि कोर्ट में जानकारी दी गई कि चार एक्यूज से आमना सामना करवाया गया, चार गवाह थे। इसके अलावा यह भी बताया गया कि कई डॉक्यूमेंट्स भी हैं, कई मोबाइल से डेटा है जो रिट्रीव किया गया, डेढ़ डेढ़ लाख के करीब ईमेल्स हैं जिनको पढ़ा जाना बाकी है। इसके बारे में भी थोड़ी जानकारी दीजिए।
देखिए बिल्कुल, तकरीबन डेढ़ लाख के करीब जो है उनके आईक्लाउड से जो ईमेल का डेटा है वो डिलीट किया गया था, तो ईडी का कहना है कि उसको रिट्रीव करना है। इसके साथ साथ जो मनीष से पूछताछ करनी है उसमें अरविंद गोपीकृष्ण और संजय गोयल से कन्फ्रंट कराया जा चुका है। बाकी अभी चार और लोगों से कन्फ्रंट कराना है, साउथ की लॉबी से कन्फ्रंट कराना है और जो ईमेल का डेटा है वो रिकवर करना है। खासतौर पर मनीष सिसोदिया से यह भी पूछना है कि जब दिल्ली के उपराज्यपाल ने जो है इस पूरे मामले की जांच cbi को सौंपी थी तो उस दौरान जो मनीष सिसोदिया फोन इस्तेमाल कर रहे थे उन्होंने उस फोन को नष्ट कर दिया था। उस फोन को कहां पर नष्ट किया, कैसे नष्ट किया, उस फोन की तमाम जो डिटेल है वो रिकवर करनी है, वो रिट्रीव करनी है। तो ये तमाम जो दलीलें हैं वो ईडी की तरफ से दी गई थी, जिसके बाद दिल्ली की Rouse Avenue Court ने शराब जो शराब नीति है, जो दिल्ली की आबकारी नीति घोटाला मामला है, उसको लेकर पांच दिन की रिमांड पर एक बार फिर भेजा है। हालांकि ईडी की तरफ से सात दिन की रिमांड कही गई थी, लेकिन वहीं मनीष सिसोदिया के वकील लगातार इस बात का विरोध करते रहे कि पिछले सात दिनों में जो रिमांड पर मनीष सिसोदिया थे उस दौरान सिर्फ ग्यारह घंटे पूछताछ हुई। मनीष सिसोदिया ने भी कोर्ट में कहा कि उनसे जो है ज्यादा पूछताछ नहीं की जाती, सुबह पूछताछ नहीं होती और कभी टी ब्रेक के नाम पर, कभी लंच ब्रेक के नाम पर, कभी मेडिकल ब्रेक के नाम पर जो है उनको उनसे जो है पूछताछ नहीं होती। तो ऐसे में कोर्ट की तरफ से भी कहा गया कि वो हो सकता है कि आपको थोड़ा रिलैक्स देना चाहते हो ताकि आगे की पूछताछ हो। तो तमाम दलीलें जो है दोनों पक्षों की तरफ से दी गई, जिसमें दिल्ली की Rouse Avenue Court ने ed के वकील की दलीलों को मानते हुए मनीष सिसोदिया को पांच दिन की रिमांड पर एक बार फिर ed को भेजा, ed के पास भेज दिया है।
कुमार, जरा यह बताएं कि पिछली जो सुनवाई हुई थी उसमें ed की तरफ से कौन कौन सी क्या क्या दलीलें दी गई थी?
देखिए, ed की तरफ से ये दलीलें दी गई थी कि मनीष सिसोदिया जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, उन सवालों के सही सही जवाब नहीं दे रहे हैं, जिसका लगातार जो मनीष सिसोदिया के वकील हैं वो विरोध कर रहे थे और उनकी तरफ से भी कहा गया था, आम आदमी पार्टी की तरफ से भी बयान आया था कि ed जो है वो जवाब चाहती है जो उन्हें उन्हें सुनना पसंद है। तो ऐसे में कोई ग्राउंड नहीं बनता रिमांड का। लेकिन पिछली बार भी जो है ed की वकील के दल, जो ed के वकील हैं उनकी दलीलों को मानते हुए सात दिन की रिमांड पर भेजा गया था। हालांकि इस बार जो है मनीष सिसोदिया के वकीलों की तरफ से कहा गया कि सिर्फ ग्यारह घंटे के करीब ही पूछताछ हुई इन सात दिनों में, यानी ed के पास कोई सवाल नहीं है, कोई सबूत नहीं है। ऐसे में अब नए रिमांड का कोई ग्राउंड नहीं बनता। लेकिन जब ed के वकीलों की तरफ से यह कहा गया कि कई लोगों से कन्फ्रंट कराना है, सी अरविंद को जो है समन करना है, उनसे आमने सामने बिठा के कन्फ्रंट कराना है, इसके साथ साथ साउथ लॉबी को लेकर जो है बातचीत होनी है, सबूत इकट्ठे करने, खासतौर पर आई क्लाउड से जो मेल डिटेल मेल जो है डिलीट किए गए या फिर जो मनीष सिसोदिया का फोन जो उस दौरान वो यूज कर रहे थे जब cbi जांच के आदेश होने के बाद उन्होंने नष्ट कर दिया था, उस फोन की के डेटा को रिट्रीव करना है और उसको एनालाइज करना है, उसके बारे में पूछताछ करनी है। तो उन दलीलों को मानते हुए दिल्ली की Rouse Avenue Court ने एक बार फिर मनीष सिसोदिया को पांच दिन की ed की रिमांड पर भेज दिया है।
तो बिल्कुल कोर्ट में आज जब सुनवाई हुई तो कोर्ट में यह भी कहा गया कि जब 22 जुलाई को ऑर्डर दिया था एलजी ने इस बात का कि मनीष सिसोदिया के खिलाफ यानी कि शराब घोटाले में इस पूरे मामले पर केस चलाया जाए, तब यह भी कहा गया कि उसी के बाद, उसी के जस्ट बाद मनीष सिसोदिया अपने अपने फोन को डिस्ट्रॉय कर दिया था। इसके अलावा सोनू, जो आप साउथ लॉबी का जिक्र कर रहे हैं उसमें के कविता का सबसे बड़ा नाम है। के कविता को भी इन दिनों में अब ed समन देकर बुला सकती है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।